नमस्कार मित्रों, आप सभी का जो है हमारे YouTube platform GyanTilak IAS Academy में स्वागत है। आज हम लोग का टॉपिक है कि मरुस्थलीय क्षेत्रों में पवनों के द्वारा निर्मित स्थलाकृति। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि TGT, PGT, LT, GIC इत्यादि परीक्षाओं में स्थलाकृतियों से संबंधित जो है विभिन्न प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और आप लोग जब इसको प्रैक्टिस सेट में भी सॉल्व करेंगे तो यहाँ से जो है वीडियो से आपके अधिकांश क्वेश्चन जो है लगभग 80 से 90 परसेंट के बीच में सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। आप लोग को इस वीडियो के अतिरिक्त कहीं और वीडियो देखने की आवश्यकता महसूस नहीं होगी। तो हम लोग जो है वीडियो में आज देखेंगे मित्रों कि मरुस्थलीय क्षेत्रों में पवन के द्वारा अपरदन का कार्य कैसे होता है, कितने रूपों में होता है, अपरदन से किन स्थलाकृतियों का निर्माण होता है और निक्षेपण से किस प्रकार की स्थलाकृति का निर्माण होता है। इन सभी पहलुओं के संदर्भ में आज हम लोग इसका जो है विस्तृत अध्ययन करेंगे। तो हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहला है इसमें कि मरुस्थलीय क्षेत्रों में पवन के द्वारा निर्मित स्थलाकृति। कि मरुस्थल है, मरुस्थल में पवन प्रवाहित होता है और जो मरुस्थल में पवन प्रवाहित होता है वो अस्थायी होता है, परिवर्तनशील होता है। तो जब पवन अस्थायी और परिवर्तनशील होता है तो स्वाभाविक है कि पवन के द्वारा जो स्थलाकृति का निर्माण होगा वो भी अस्थायी और परिवर्तनशील होगा। ये तो हमारा स्पष्ट हो गया कि ये पवन के द्वारा निर्मित स्थलाकृति। पवन, अगर पवन यहाँ पर क्या है, मरुस्थल में जो पवन है ये क्या है, अस्थायी है, अस्थायी, और क्या है दूसरा, परिवर्तनशील है, परिवर्तनशील, परिवर्तनशील होता है। तो इस प्रकार जो स्थलाकृति होगी, क्या होगा, स्थलाकृति, जो स्थलाकृति का निर्माण होगा ये भी क्या होगा, ये भी अस्थायी और जो है परिवर्तनशील होगी। ये जो है क्या है कि पवन होगा, पवन अस्थायी होगा, परिवर्तनशील होगा, तो इससे संबंधित जो स्थलाकृति का निर्माण होगा ये भी क्या होगा, अस्थायी होगा और परिवर्तनशील होगा। पवन अस्थायी परिवर्तनशील, तो स्थलाकृति भी अस्थायी और परिवर्तनशील होगा। और दूसरी चीज, अब अगर स्थलाकृति का निर्माण होता है पवन के द्वारा तो कितने अवस्थाओं में होता है, पवन के द्वारा कौन-कौन सी प्रक्रियाओं का प्रयोग किया जाता है, तो इन सभी चीजों को देखेंगे। तो जैसे इसी के अंतर्गत हम देखेंगे पवन के द्वारा जो है तीन प्रकार के जो है माध्यम अपनाए जाते हैं जो स्थलाकृति का निर्माण में सहायक होता है। एक होता है इसमें जो है देखेंगे अपवाहन, अपवाहन, और दूसरा है इसमें जो है अपघर्षण, अपघर्षण, और तीसरा है सन्निघर्षण, सन्निघर्षण।
तो अब इसमें प्रश्न उठता है कि पवन के द्वारा अपवाहन की क्रिया कैसे होती है और अपघर्षण की क्रिया कैसे होती है और सन्निघर्षण की क्रिया कैसे होती है। तो इसमें देखेंगे जो अपवाहन किसे कहते हैं, अपवाहन मतलब अप किसी स्थान से किसी चीज को उठाना, वाहन और उस चीज को किसी अदर स्थान पर ले जाकर रख देना, तो उसे क्या कहेंगे, अपवाहन। मतलब क्या होगा कि मरुस्थलीय क्षेत्रों में मान लेते हैं क्या है, ये मरुस्थल है, यहाँ सारा क्या है, यहाँ सब बालू है मौजूद है। जब बालू यहाँ पर मौजूद होगा और यहाँ पर पवनें चलेंगी, पवनें यहाँ पर चलेंगी तो पवनें या तो उत्तर से दक्षिण की ओर या पूरब से पश्चिम की ओर चारों दिशाओं में चल सकती हैं। तो कहने का मतलब यही है कि जब पवनें मरुस्थल में प्रवाहित होती हैं तो मरुस्थल के द्वारा जो है बालू को या कह सकते हैं अवसाद को लेकर जो है उड़ा ले जाती हैं, मतलब एक स्थान से उसे उड़ाकर दूसरे स्थान पर ले जाकर जो है रख देती है, तो उसी को हम क्या कहते हैं, अपवाहन कहते हैं। मतलब अवसाद को उड़ाना, अवसाद को उड़ा ले जाती हैं। कौन उड़ा ले जाता है भाई साहब, पवन उड़ा ले जाते हैं। ठीक है, अब अपघर्षण आ गया। मरुस्थलीय क्षेत्रों में पवन के द्वारा जो है मरुस्थल क्षेत्र होता है, पवन भी होता है और पवन में जो है अवसाद भी होते हैं। यहाँ पर एक शब्द का प्रयोग किया गया अवसाद। अवसाद में जो है इसमें बालू भी आ जाएंगे, कंकड़ भी आ जाएंगे, पत्थर भी आ जाएंगे, चट्टान की मतलब छोटी छोटी चीजें जो पवन के द्वारा उड़ा ली जाती हैं वो सारी चीजें इसमें व्याप्त होती हैं। ठीक है, तो मित्रों इसमें हम लोग देखेंगे अपघर्षण क्या होता है। अपघर्षण, अपघर्षण, घर्षण मतलब कोई चीज तेजी से मतलब किसी चीज को रगड़ रहा है तो उसे क्या कहेंगे, अपघर्षण। मतलब हम ये हाथ रगड़ रहे हैं, क्या हो रहा है, एक घर्षण की क्रिया हो रही है कि नहीं हो रही है। ठीक है, तो सेम इसमें क्या होता है कि मरुस्थलीय क्षेत्र में जो पवनें होती हैं, जब पवनें अवसाद को उड़ाकर ले जाती हैं, उनके मार्ग में कोई चट्टान आता है तो पवन में मौजूद जो अवसाद होते हैं वो चट्टानों से क्या करते हैं, रगड़ते हैं। क्या करते हैं, रगड़ते हैं, अपरदन करते हैं। जब वो अपरदन करते हैं तो जो चट्टानें होती हैं वो टूट फूट जाती हैं। जब वो टूट फूट जाती हैं तो इसी को हम क्या कहते हैं, अपघर्षण कहते हैं। तो इसमें दो शब्दावली का प्रयोग किया गया है, एक अवसाद होंगे, अवसाद में टकराव होगा, प्लस एक चट्टान होगा, प्लस एक चट्टान होगा। इन दोनों में भाई साहब क्या होगा कि टकराव हो जाएगा और फिर एक दूसरे में टकराव होगा तो टूट फूट जाएंगे। अब आता है कि इसमें सन्निघर्षण, कितना मनोरंजन वाला, कितना बढ़िया टॉपिक आज चल रहा है। सोचिए हम लोग मरुस्थल में जो है सारी चीजों को घूमे नहीं होंगे, हो सकता है फिर भी सारी चीज को कल्पनाओं में व्याप्त हैं मन मस्तिष्क में।
तो सन्निघर्षण क्या होता है? सन्निघर्षण में भी वही चीजें होती हैं, बस यहाँ पर क्या होता है कि किसी चट्टान से टकराव नहीं होता है। यहाँ पर क्या होता है कि केवल अवसाद होता है, अवसाद। अब मन में प्रश्न उठता होगा, भाई साहब इसमें क्यों अवसाद ही होता है, यहाँ पर भी अवसाद था, इसको एक स्थान से उड़ाकर दूसरे स्थान पे, यहाँ पर चट अवसाद और इसमें टकराव हो गया, तो इस प्रकार से जो है हुआ। और सन्निघर्षण में, तो यहाँ पर सन्निघर्षण में क्या होता है, सन्निघर्षण मतलब सन्निघर्षण मतलब सन्निघर्षण मतलब क्या है कि जैसे पवन में मौजूद अवसाद के कण जब आपस में ही रगड़ कर जो है टूट फूट जाते हैं तो उसी को हम क्या कहते हैं, सन्निघर्षण। मतलब यहाँ पर जो है अवसाद की लड़ाई किसी चट्टान से, किसी पत्थर से नहीं हो रहा है, बल्कि अवसाद की लड़ाई अवसाद से ही हो रहा है। मतलब किससे हो रहा है, अवसाद में व्याप्त जो कंकड़ पत्थर बजरी इत्यादि हैं उन्हीं से ही आपस में टकराव हो रहा है। तो उससे जो उससे जो टूट फूट होता है उसी को हम क्या कहते हैं, जो है इसी को सन्निघर्षण कहा जाता है। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग को ये चीज जो है डायग्राम के माध्यम से समझ में आ गया होगा। और अगर समझ में आ गया होगा तो आप लोग एक बस आप लोग कंजूसी मत करिएगा, वीडियो को जो है लाइक करिएगा, एक ही अपेक्षा रहती है। और अगर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अपने फ्रेंड सर्किल में शेयर करिएगा ताकि जो है वीडियो अधिक से अधिक लोगों के पास जा सके। ठीक है, बाकी क्लास तो आज बहुत ही मज़ेदार होने वाला है, क्योंकि पढ़ाने में भी मज़ा आ रहा है। और चूंकि ऐसे टॉपिक जो आएंगे हिमनद के द्वारा, पवन के द्वारा, नदी के द्वारा, मरुस्थलीय नदी के द्वारा, सारी चीज जो है मज़ेदार टॉपिक है। ये सारी चीज पृथ्वी की आंतरिक संरचना उरचना पढ़ेंगे, बहुत ही मज़ेदार टॉपिक होने वाला है। तो ये तो हमारा हो गया कि स्थलाकृति का जो निर्माण होता है ये तीन रूपों में होता है। ठीक है, अब इसके बाद जो है अपरदनात्मक स्थलाकृति को हम लोग देखेंगे। अपरदनात्मक स्थलाकृति देखेंगे। मरुस्थलीय क्षेत्र में पवन के द्वारा अपरदन से निर्मित स्थलाकृति मतलब अपरदनात्मक स्थलाकृति, अपरदनात्मक स्थलाकृति। आप लोग भैया प्रैक्टिस सेट को जरूर सॉल्व करिएगा, वीडियो को देखिएगा और प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करिएगा। बस एक ही फंडा, जितना चीज बताया जा रहा है आप अगर उस चीज को प्रतिदिन चैप्टर वाइज सॉल्व करते जा रहे हैं तो विश्वास करिए एक भी क्वेश्चन आपका बाहर से अतिरिक्त वीडियो देखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। किताब में पढ़ेंगे, किताब में परिभाषा कुछ अलग दिया है, कुछ अलग दिया है, ठीक है, तो उसको थोड़ा समझने में जटिलता होगा। बाकी बहुत अच्छा किताब है, उसको भी अध्ययन अगर कर लेते हैं। बाकी इसमें जो है व्यवहारिकता में भी समझाया जा रहा है, किताबी भाषा में भी समझाया जा रहा है, परिभाषा हर तरीके से जो है इसमें कई डायनेमिक चीजों को शामिल किया गया है। ठीक है, तो अपरदनात्मक स्थलाकृति में जो हम देखेंगे पवन के द्वारा जो अपरदन से निर्मित स्थलाकृतियां होती हैं जो निम्न प्रकार की होती हैं। इसमें पहला देखेंगे वातगर्त होता है, दूसरा इंसेलबर्ग होता है, आप लोग चित्र में देख सकते हैं। वातगर्त हो गया, इंसेलबर्ग हो गया, छत्रक शिला हो गया, और छत्रक शिला के बाद जो है यहाँ पर आपका जो है ये, ये जो है मेशा और बूटी हो गया, जीवनेन हो गया, यार्डंग हो गया, और इन कैंटर, जबी कैंटर, ड्राई और डबी कैंटर और मेंटीफैक्स, ये चीज जो है ये सारी चीज इसके अंतर्गत आएंगे। तो इसको आप लोग को याद करना होगा, इसको मतलब बढ़िया से याद करना होगा ये जो स्थलाकृतियां हैं, क्योंकि ये चीज पूछ लेती हैं कि मरुस्थलीय क्षेत्रों में पवन के द्वारा निर्मित स्थलाकृति है, तो इसी में दे देगा एक हिमनद का उठा के भाई सर्क क्या होता है, है टार्न लेक क्या होता है, दो इसमें दे दिया, दो एक इसमें से दे दिया, और अदर से पूछ लिया बजादा क्या होता है, पेडिमेंट क्या होता है, बालसन क्या होता है, तो ये कंफ्यूजन कर देगा। इसलिए ये सारी चीजें जब आपके मन मस्तिष्क में चित्र के रूप में बढ़िया रहेंगी तो आप इसको अच्छे से जो है कर सकते हैं। तो इसमें जो है स्थलाकृतियों को आप लोग इसमें देख सकते हैं कि वातगर्त क्या है, इंसेल वर्ग क्या है, और फिर उसके बाद छत्रक शिला क्या है, मेशाबुट्टी क्या है, और फिर ये जो है जीवनेन क्या है, और भूस्तंभ है, भूस्तंभ क्या है, और भूस्तंभ के बाद जो है इसमें आपका इन कैंटर, डबी कैं, डबी कैंटर, जबी कैंटर और मेंटीफैक्स ये हो गए। तब इसमें हम एक एक करके देखेंगे। ये तो स्थलाकृतियों के सारे नाम हैं, आप लोग इसको भैया देख लीजिएगा, ठीक है। इसको समझाते हैं एक एक करके। ये क्या है, वातगर्त है। वातगर्त किसे कहा जाता है? वातगर्त, वातगर्त जो गांव में, गांव में रहते होंगे भाई साहब ना, उनको तो अगर वो थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाएंगे, ये सारी चीजें उनको बड़े ही आसानी से सारी चीजें जो है तैयार हो सकती हैं। GEOGRAPHY मतलब क्या है, जो है व्यवहारिक चीजें इसमें अधिकांश चीज शामिल है, अगर थोड़ा सा सोचा जाए तो। यहाँ पर क्या है, वातगर्त देखेंगे। वातगर्त में यहाँ पे इसका डेफिनेशन क्या होगा कि मरुस्थलीय क्षेत्रों में पवन के द्वारा अपवहन की क्रिया से निर्मित गर्त को ही क्या कहते हैं, वातगर्त कहते हैं। मतलब जैसे मान लेते हैं कि यहाँ पर हमने बताया था, मान लेते हैं मरुस्थल है, यहाँ पर सारा बालू है और पवन के द्वारा जो है यहाँ पर बालू के कणों को उठाकर यहाँ ले जाया जाता है, तो जो पवन इसे यहाँ से उठाकर अदर जगह लाती है, तो जहां से बालू को यहाँ से अगर इतना बालू है यहाँ से उठा ली तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, स्थलाकृति का निर्माण हो जाएगा। लेकिन जब, जब <clears throat> जब इसी में वर्षा का जल भर जाता है तो इसी को वात झील कहा जाता है। ठीक है, क्या कहते हैं? वात झील कहते हैं। दूसरा आपका, दूसरा इसका स्पष्ट हुआ कि मरुस्थलीय क्षेत्रों में पवन के द्वारा अपवाहन की क्रिया से निर्मित गर्त को ही वात गर्त कहा जाता है, और जब इस वात गर्त में वर्षा का जल भर जाता है तो इसी को वात झील कहा जाता है। ये हमारा हुआ। और दूसरा देखेंगे, दूसरा दूसरा देखेंगे, दूसरा देखेंगे कि इंसेल वर्ग, ये क्या है? ये सतह है, और ये जो है ये क्या है? इंसेल वर्ग है। इंसेल वर्ग, देखिए इंसेल वर्ग का डेफिनेशन क्या होगा? यहाँ पर ये बताया गया कि इंसेल वर्ग मतलब किला रूपी जो चट्टान होती है, मान लेते हैं कि मरुस्थल है, मरुस्थल में जो है कोई किला रूपी चट्टान है, क्या है? किला रूपी चट्टान है, और उसके ऊपर जो है पवन के द्वारा इतना लाकर जो है बालू को निक्षेपित कर दिया गया, निक्षेपित कर दिया गया इसके ऊपर कि ये जो इसका किला रूपी ये चट्टान है ये पूरा ढक जाती है। और जब ढक जाती है तो यहाँ पर फिर क्या होता है कि ये जो इंसेल वर्ग होता है एक समय ऐसा आता है कि इसका जो है पवनों के द्वारा फिर अपरदन होता है। अपरदन से यहाँ की जब बालू सारी चीज हट जाते हैं और ये किला रूपी जो चट्टान होती है ये जो है दृष्टिगत मतलब दिखाई देने लगती है, तो इसे क्या कहते हैं? इंसेल वर्ग कहते हैं। मतलब क्या है कि मरुस्थलीय क्षेत्रों में, मरुस्थलीय क्षेत्रों में सतह के नीचे बालू से दबी हुई किला रूपी स्थलाकृति जब सतह पर प्रकट हो जाती है, दिखाई देने लगती है, उसी को क्या कहते हैं? उसी को इंसेल वर्ग कहा जाता है। ठीक है, दूसरा देखेंगे, तीसरा इसमें देखेंगे, तीसरा, और ये सारी चीज अपरदन से ही निर्मित हो रहे हैं। देखिए तीसरा जो है ये हमारा है, तो इसमें जो है कुछ इस प्रकार से चित्र जो है बनाया गया है। ठीक है, और इसमें देखेंगे कि जो ये वाला पार्ट है, बीच वाला जो पूरा सफेद है, ये मुलायम चट्टान है, और ये जो बीच में लाइन ड्रॉ किया गया है ये कठोर चट्टान है। ठीक है, तो क्या होता है कि यहाँ पर हम छत्रक शिला को पढ़ रहे हैं। छत्रक शिला किसे कहा जाता है? मरुस्थलीय क्षेत्रों में, चित्र के माध्यम से देखेंगे, मरुस्थलीय क्षेत्रों में कठोर और मुलायम, मतलब कठोर चट्टाने और मुलायम चट्टाने, ये जो ब्लैक में लाइनिंग किया गया ये कठोर चट्टान का आपको प्रदर्शित कर रहा है, जो बीच में व्हाइट दिख रहा है ये सफेद जो है मुलायम। तो मरुस्थलीय क्षेत्रों में कठोर और मुलायम दो प्रकार की चट्टानें पाई जाती हैं, और ये जो चट्टानें पाई जाती हैं ये क्षैतिज नुमा में पाई जाती हैं। क्षैतिज का मतलब क्या है, ये क्षैतिज है और ये लंबवत है, ठीक है, ये लंबवत है, ये क्षैतिज है। तो यहाँ पर क्या है कि मरुस्थलीय क्षेत्रों में कठोर और मुलायम चट्टानें एकांतर क्रम में पाई जाती हैं और क्षैतिज नुमा में पाई जाती हैं, ठीक है। तो जब पवनों के द्वारा मुलायम चट्टानों का अपरदन अधिक कर दिया जाता है तो, तो कठोर चट्टानें शेष रह जाती हैं। और यहाँ पर जो मित्रों जो कठोर जो मुलायम चट्टानों का अपरदन किया जाता है यहाँ पर पवन के द्वारा चारों तरफ से किया जाता है। जैसे जो छत्रक शिला ये जो ऐसे ऐसे बना हुआ है, ऐसे ये जो बना हुआ है, यहाँ पर पवनों के द्वारा इधर से भी, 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 मतलब जब मरुस्थलीय क्षेत्रों में पवनों के द्वारा सभी दिशाओं में जो है अपरदन का कार्य होता है और वो भी मुलायम चट्टानों पर, तो उससे निर्मित स्थलाकृति जो है कठोर चट्टानें शेष रह जाती हैं और उससे निर्मित स्थलाकृति को क्या कहा जाता है, कठोर चट्टानें कहा जाता है। इस चित्र के माध्यम से आप बहुत ही आसानी से इसको बता सकते हैं कि भाई साहब कि मरुस्थलीय क्षेत्र में कठोर और मुलायम दो प्रकार की चट्टानें पाई जाती हैं और ये एकांतर क्रम में पाई जाती हैं और ये क्षैतिज नुमा पाई जाती हैं। तो ऐसे में इन मुलायम चट्टानों के ऊपर पवनों के द्वारा चारों दिशाओं से जो है अपरदन का कार्य किया जाता है। जब अपरदन का कार्य किया जाता है तो इसके नीचे ये जो कटा हुआ सा दिख रहा है यहाँ पर, तो इसकी आकृति जो है कुछ मशरूम रॉक की तरह, मतलब मशरूम की चट्टान की तरह दिखाई पड़ने लगती हैं या छाते के आकार की तरह दिखाई पड़ने लगती हैं। इसी को ही क्या कहते हैं, इसी को ही जो है छत्रक शिला कहा जाता है, ठीक है मित्रों। यही सब क्लास के लिए ऑफलाइन क्लास में आप लोग देखेंगे कि आज के समय में कोचिंग में जो है पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार तमाम प्रकार के जो है यही चीज़ पढ़ाने के लिए, और यही चीज़ क्लास में एक दिन में एक टॉपिक को कंप्लीट नहीं कर पाते, यहाँ पर वसूला जा रहा है, चाहे इलाहाबाद हो चाहे दिल्ली हो, सारी जगह जो है देख चुके हैं, ठीक है। तो प्रयास यही है कि यार कम कम में जो है कितने अधिक लोगों को हर चीज़ मिल जाता है। तो बस आप मेन चीज़ कंटेंट होता है, कंटेंट को जो है आप लोग फॉलो कीजिए और प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करिए और बाकी ठीक है। तो ये हमारा जो है, ये हमारा छत्रक शिला हो गया। और छत्रक शिला के बाद जो है देखेंगे चौथे स्थान पे आ जाता है कैनियन। कैनियन क्या होता है? आज तो ये, ये क्लास लेने में इतना बहुत ही मज़ेदार क्लास है, क्योंकि हर चीज़ इसमें व्यवहारिकता शामिल किया गया है और पढ़ाने का भी मतलब वही है, कुछ चीज़ व्यवहारिक बताई जाए चाहे ताकि वो चीज़, वो चीज़ें आसानी से जल्दी समझ में आ जाए। अब देखिए।
ठीक है, ये हो गया, ये कठोर हो गया और ये कैनियन हो गया, ये ये मेसा हो गया, ये बुट्टी हो गया। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर क्या होता है, मेचा और बूटी मरुस्थलीय क्षेत्रों में जो है, मरुस्थलीय क्षेत्रों में मरुस्थलीय क्षेत्रों में पवन के द्वारा अपघर्षण की क्रिया से जब सपाट नुमा स्थलाकृति का निर्माण हो जाता है तो उसी को मेसा और बूटी बूटी कहा जाता है। लेकिन मेसा और बूटी का निर्माण यहाँ पर तब होता है जब मेसा और बूटी के बीच में घाटी का निर्माण होगा या कैनियन का निर्माण होगा, तब जाकर जो है यहाँ पर मेसा और बूटी का निर्माण होगा। मतलब क्या है कि मरुस्थलीय क्षेत्रों में पवन के द्वारा पवन के द्वारा जब सपाट नुमा स्थलाकृति का निर्माण होता है तो इसी को ही जो है मेसा और इसी को ही बूटी कहा जाता है। लेकिन मेसा और बूटी को सही तब माना जाता है जब इसके बीच में कैनियन का निर्माण होता है, बैली का निर्माण होता है, तब इसे जो है मेसा और बूटी माना जाता है। ठीक है, चौथा हम देखेंगे, चौथा क्या है, चौथा में जो है पांचवा, पांचवा है हमारा, पांचवा है, पांचवा लेक्चर के माध्यम से इसे कम समय में अधिक चीजों को कवर करने का प्रयास करेंगे ताकि पूरा टॉपिक आज ही कंप्लीट हो जाए। पांचवा यहाँ पे क्या है कि जो है ज्यूनेन का निर्माण कैसे होता है। ठीक है, तो यहाँ पर जो है देखेंगे ये क्या है, ये कठोर हो गए, ये कठोर हो गया, बीच वाला एक मुलायम हो गया। ठीक है, और जूनिन को यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर स्क्रीन में दिखाई पड़ रहा होगा तो यहाँ पर दबातनुमा आकृतनुमा जो है स्थलाकृति बनी हुई है। तो सेम जो हमने यहाँ पर बनाया देख रहा होगा, आप लोग देख रहे होंगे कि इसकी आकृति इसकी आकृति जो है कुछ समान दिखाई पड़ रही होगी। तो यहाँ पर भी हम वही शब्दावली का प्रयोग करेंगे कि मरुस्थलीय क्षेत्रों में पवन के द्वारा जो है यहाँ पर यहाँ पर कठोर और मुलायम दो प्रकार की चट्टानें पाई जाती हैं और ये चट्टानें जो पाई जाती हैं ये जो है ऊर्ध्वाधर दिशा में पाई जाती हैं। कैसे पाई जाती हैं? ऊर्ध्वाधर दिशा में पाई जाती हैं। तो यहाँ पर मुला यहाँ पर पवनों के द्वारा मुलायम चट्टानों का अपरदन, देखिए जहाँ पर मुलायम चट्टानें होंगी वहां पर पवनों के द्वारा अपरदन होगा और उस प्रकार की जो है स्थलाकृति का निर्माण होगा। सेम वही चीज कि मरुस्थलीय क्षेत्रों में कठोर और मुलायम दो प्रकार की चट्टानें पाई जाती हैं, एकांतर क्रम में पाई जाती हैं, ऊर्ध्वाधर दिशा में पाई जाती हैं और यहाँ पर जो है पवनों के द्वारा मुलायम चट्टानों का अपरदन अधिक होता है। इससे जो दवातनुमा स्थलाकृति का निर्माण हो रहा है, दवात जो होता है, दवात।
जो दवातनुमा स्थलाकृति का निर्माण हो रहा है इसी को ही क्या कहते हैं हम, ज्यूनेन कहते हैं। ज्यूनेन किसे कहते हैं, इसी को कहा जाता है। अब छठवां इसमें देखेंगे स्थलाकृति, छठवां स्थलाकृति में देखेंगे, छठवां, छठवां क्या है, स्क्रीन में दिखाई पड़ रहा है कि नहीं यहाँ पे? हाँ ठीक है, दिख रहा है। मैं थोड़ा सा इसको नीचे कर देता हूँ, ठीक। और यहाँ पर देखेंगे ये क्या है, ये हम देखेंगे भूस्तंभ किसे कहा जाता है। बार बार परीक्षाओं में पूछा गया है। भूस्तंभ क्या है, भूस्तंभ, ठीक है। यहाँ पर जो है देखेंगे कि भूस्तंभ, भूस्तंभ मतलब खंभा तो हर कोई देखा होगा, लाइट का पोल जो होता है, तो यहाँ पर इसकी आकृति कुछ इस प्रकार की बन रही है, इस प्रकार की जो है बन रही है, ठीक है, तो इस प्रकार की बन रही है, इस प्रकार की। तो यहाँ पर, यहाँ पर जो है क्या होगा, भूस्तंभ का निर्माण कैसे होता है कि यहाँ पर देखेंगे ये क्या है, लंबवत है, लंबवत है। और यहाँ पर ये जो हमने ये किया है इसको, ये कठोर चट्टान है, कठोर है, और ये बीच में जो हाइट दिख रहा है ये क्या है, मुलायम है। क्या है, मुलायम है, मुलायम चट्टान। देखिए कि मरुस्थलीय क्षेत्रों में जो है, मरुस्थलीय क्षेत्रों में ऊर्ध्वाधर दिशा में कठोर और मुलायम दो प्रकार की चट्टानें पाई जाती हैं और एकांतर क्रम में पाई जाती हैं। मतलब कठोर चट्टान मुलायम चट्टानें पाई जाएंगी, बस इतना हो सकता है कि लंबवत होंगी, कोई क्षैतिज होगा। तो यहाँ पर जो, जो भूस्तंभ का निर्माण हो रहा है, तो यहाँ पर ये जो है कि मरुस्थलीय क्षेत्रों में पवन के द्वारा जो है कठोर और मुलायम दो प्रकार की चट्टानें पाई जाती हैं, और ये जो चट्टानें जो होती हैं लंबवत नुमा होती हैं, ऊर्ध्वाधर में होती हैं, और जब ऊर्ध्वाधर में होती हैं तो पवनों के द्वारा यहाँ पर मुलायम चट्टानों का अपरदन होता है। जब मुलायम चट्टानों का इसका अपरदन होगा तो, तो जो है कुछ इस प्रकार की स्थलाकृति का निर्माण होता है। जैसे ऊपर भी जो है कठोर है तो कुछ जो है इस प्रकार की स्थलाकृति का निर्माण होगा। तो लेकिन जब, जब भू स्तंभ के दोनों सिरे आपस में जुड़े होते हैं तो इसी को ही क्या कहते हैं, भू, तो इसी को क्या कहते हैं, यारडंग कहते हैं। क्या कहते हैं, यारडंग। जब भू, जब भू स्तंभ के, के दोनों सिरे आपस में जुड़े रहेंगे, जैसे ये जुड़ा हुआ है, तो इसी को यारडंग कहा जाएगा। लेकिन जब यही चीज, यही चीज बीच वाला ये टूट कर गिर जाएगा, अपरदन से जब हट जाएगा, तो इसी को भूस्तंभ कहेंगे। ठीक है, तो ये हमारा भूस्तंभ हो गया। अब इसके बाद हमारा सातवां स्थलाकृति है, सातवां स्थलाकृति।
सातवां स्थलाकृति क्या है? देखिए सातवें स्थलाकृति में देखेंगे यहाँ पर गोला, गोलाश्म का प्रयोग किया जाएगा। एक, दो, तीन, चार, ठीक है। यहाँ पर हम इसको एक भाग को रंग दिए, यहाँ पर हम जो है दो भाग को कलर कर दिए, और यहाँ पर हम जो है तीन भाग को कलर कर दिए, मतलब तीनों भाग को कलर कर दिए, और यहाँ पर हम चार भाग को कलर कर दिए हैं। इसको भी कलर कर दिए, इसको भी कलर कर दिए, इसको भी कलर कर दिए और इसको भी कलर कर दिए। देखिए इसे क्या कहा जाता है? इसे इनकेंटर कहा जाता है। इन जो है इनकेंटर कहा जाता है। इसे जो है जवी कंटर कहा जाता है, जवी किंटर कहा जाता है।